नमस्कार दोस्तों आपका बहुत बहुत स्वागय था अपके अपने यूटूब चैनल रागव पाम एनलिस्ट पर अगर आप इपने पाम का एनलिस्ट का बना चाहते हैं तो मेरे अपनी सारी वीडियो के डिस्किशन में अपना कॉंटेंट नमबर छोड़ दिया है आप उस सब्सक्राइब करने की कोशिश करते हैं सबसे पहले नजर डालेंगे दोस्तों इस हाथ पे तो हमें क्या दिखेगा जाहिर सी बात है अगर मेरे आप रेगुलर्स वीवर्स हैं तो आपको पता ही होगा रहु रहु रेखा हैं और रहु रेखा भी छोटी मुटी नहीं दोस्तों सबसे छोटी रहु रहु रेखा होती हैं जो केवल टन्षन देots हो आपको केवल इतनी देखने को मिल जाएंगी दोस्तों उस से जादा होतीए थोड़ी खदरिकों नुक्सान करवा धीन लेकिन दोस्तों सबसे खटरिका होतीए आप देखेंगे जो ऐसे जाती हैं काफी लंबी होती हैं दोस्तों आप देखेंगे यहां से तो दूर यह और आगे तक जा रही है और यह काफी अधा इनके हाथ कैसा काट रही है देखें दोस्तों यह रहो रिखा क्या करती है सबसे पहला अगर यह आपके जीवन रिखा को क विखकत एवन श्ट्रेगल को लेकर आती हैं दोस्तों अगर इससे भी बुरा जब होता है जब रहु रेखा इससे आगे बढ़कर आपकी मैंड लैंड को काट दे जैसे कि आप देखेंगे कि यह रेखा यह रेखा आगे बढ़कर इनकी मैंड लैंड को काट रही है इसके करती है कि इन्सान को रिकटि को मैंटली प्रेशर रहे गा किसी ना किसी बात की चंता हमेशा लगी रहेगी इसके साथ विप्टी बिल्कुल रहती इस्तिती और दोस्तों मैं बताना अभी दोस्तों सेपहले मुझे धन्रे कही दिखा ले है तो दोस्तों पैसे का नुक्सान तो 100% होगा ही इन्हें पैसे का नुक्सान अगर नहीं होगा तो confusion रहेगी आगे बढ़ने में दिक्कत आएगी दोस्तों जिन्दिगी में इसके साथ साथ अगर इनकी जो capability है यानि यह 100% कर सकते हैं किसी भी चीज में तो उसका जो यहां से चलकार इनकी घृध्दे रेखा तक भी पहुंच चुकी है दोस्तों ये इनकी वरीकार की हाथ होती अगर यहां पर कोई रेकार तक पहुंच जाए राहू रेका तो यह शो करता है कि व्रेक्टी को जिंदी की में ऐसके जटकेwas carrier के घ्टेख़ तो सबसे पहले इनका शुक्रपर्वत है शुक्र परवत आप देखेंगे काफी फ्लैट है दोस्तों जब ऐसा शुक्रपर्वत होता है तो व्यक्ति को लगजेरी या तो चाहे नहीं होती या फिर अगर चाहिए होती है तो उसे पानी के लिए वक्ति को मेहनत ज्यादा करनी पड़ती है तो इंदा सेंस में कहूंगा घर गाड़ी पैसा मंगना मकान जो भी इनको लगजरी है चाहते होंगे तो उसके लिए मेहनत आम लोगों से ज्यादा करनी पड़ेगी चंदरपरवत भी दोस्तो ठीक ठाकी है जैसा चंदरपरवत है तो माताजी का सपोर्ट अपने जीवन में ठीक ठाक मिल जाएगा इवं इनकी निड़ने शक्ती भी काफी नॉर्मल होगी दोस्तो ये शो करता है कि ऐसे अगर जल्दबाजी में भी कोई निड़ने लेंगे तो तो वह इनका गलत साबित नहीं होगा उसमें भी इनको फायदा या फिर फायदा देखने को मिल जाएगा बहरी मंगल भी दोस्तो ठीक है जब ऐसा बहरी मंगल होता है तो व्यक्ति को प्रेशर हेंडिंग के प्लिशिटी काफी अच्छी होती यानि व्यक्ति का बुरे समय इस अपने संगर से लड़ता है अपने संगर्शों से डट का मुकाबला करता है और एक समय पर आगर जीद भी जाता है तो ऐसे लोग प्रेशर किसी भी चीज़ का हैंडल असानी से कर पाते हैं इसके साथ साथ कंव्योंकिशन इसकिल्स काफी अच्छी होती है जब भी अज जनवी से मिल रहे हैं दोस्तों अंदूरुनी मंगल पर आप देखेंगे वही चिंता रेखा हैं काफी ज्यादा मात्रा में हैं और यह जब ऐसी चिंता रेखा होती है तो व्यक्ति जब भी खाली बैटता है तो उसको ऐसा लगता है कि मतलब अगर व्यक्ति खाली बैटेगा तो उसे किसना किसी बात की चिंता लगी रहीगी कोई अगर बात भी नहीं होगी तो ऐसे टोपिक प्रेंशन लेनी को जरुद भी नहीं है और जैसेन का अंदुरुनी मंगल है यह शो करता है कि फिजिकल एनर्जी इनमें नॉर्मल होगी किसी भी काम को करके जल्दी नहीं ठाकते होंगे एवन बिना खायब यह भी काम करते रहते होंगे इसमें भी इनको कोई दिक्कत मेजूस नहीं होती होगी यह देखी दोस्तों गुरु परवद पर एक लाइन सीधी खड़ी जा रही है यह दिखाती है कि वैसा व्यक्ति जब यह लाइन होती है तो यह रहू रहू रेखा है तो अभी तो श्ट्रगल रहेगा लेकिन जब यह मैं को पाया दूंगा यह रहू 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 इनक जो ग्रोथ होगी काफिया अच्छी होगी जैसन का गुरु परवत है उसे देखके लग रहा है कि फैमिली का सपोर्ट ने पहले भी अच्छा मिला होगा और आगे भी जीवन पर अच्छा मिलेगा ऐसा व्यक्ति का जब बुरे समय आता है तो फैमिली हमेशा साथ खड़ी ह होती है अच्छे समय में भी बुरेसे बुरे समय में भी ऐसे का फैमली उसके साथ नहीं छोड़ती आज यह देखी दोस्तों काफी दबा हुआ है जब ऐसा शैनि प्रवद दबा वोता है तो व्यक्तिकों काफी दाने इक बर्में नहीं बनता है यानि एक काम को करने के लिए काफी दा संगर्ष करना पड़ता है दिक्कते महसुस होती है एक काम को करने के लिए दोसे चारवार प्रयास करना पड़ता है तब जाके वह एक काम बनता है और दोस्तों दूसरा नेगेटर पॉइंट कोई मिलता है कि अगर इन्हें कोई कार खरीद नी होगी तो यह उस कार को जब तक खरीद पाएंगे जब तक पूरा शहर उस कार को चलागे नहीं छोड़ चुका होगा दोस्तों ऐसे व्यक्ति को चीजे लेट मिलती है और दूसरा दोस्तों कोई भी काम एक बार में नहीं बनता इसके साथ साथ दोस्तों मैं आपको बताऊं कि यह कभी भ दिकते महसूस देखने को मिल जाएंगी तो मैं अभी से कहूंगा कि अगर इनके पास किसी का कर्ज है तो उसे चुका दे जाफिर आगी जिंदगी में कभी भी किसी से कर्जा फिर लोन ना ले सूर्परवत भी दबा हुआ है दोस्तो हलका सा दबा हुआ है तो ऐसे व्यक्ति को अपनी ससाइटी से एक्सपेट करते होंगे कि मुझे इतना मानसमान मिलना चाहिए मुझे इतना पैसा कमाना है अपना अपने आपको बना के दिखाना इस सारी चीज़े होती है दोस्तों लेकिन ऐसा व्यक्ति को इन सरी चीज़ें को पाने में काफे दर संगर्श करना पड़ता है दोस्तों यह जो इस लेवल का पैसा कमाना चाहते होंगे जितनकी इनकी कैपलिविटी है उसका इनको कम ही मिलता हुआ क्योंकि सूर्य परवत दबा हुआ है शनी परवत दबा हु होते हैं अगर यह जॉब भी करेंगे तो इनका ध्यान बिस्निस की तरफ ज्यादा जाएगा इसके साथ साथ अपना कमायबाशा बुड़ाब्य तक अपने हाथ में रहता है हाथ में काफी अच्छी विद्धा रेखा है तो यह शो करते हैं एक टॉपिक पर डीबी स्टेडी करने वाली रखती होते हैं और अपने से छोटी उमर्ग के लोगों जो सला देते हैं जो एडवाइस देते हैं वो उनके काफियादा काम आती है और उससे काफियादा इनकी छोटे उमर्ग वाली लोगों को फायदा मिलता है यह देखिए दोस्तों यह इनकी पिंकी फिंगर है और यह इनकी सूरे की उंगली के फर्ष्ट फैलाइंस तक नहीं पहुंच रही है तो जब ऐसा कॉम्बिनेशन हाथ में होता है तो ऐसे विक्ति को मनी मनेजिमेंट नही मैं एडवाइस दूँगा कि जितना भी पैसा कमाएंगे आगए चलके वह अपने पास न रखे करें को कि इनके पास रहेगा वह पैसा वह खर्च होगा तो अपने पास न रखकर अपने किसी फैमिली मेंबर को ठाक रखने के लिए दिया करें जिससे वह पैसा काफ यदा से अगर हम दूसरी उंगली यानी गुरू की तरफ देखेंगे तो आप देखने को मिलेगा कि दौन उंगलियां लगपक बराबर हैं तो इसके साथ शनी की उंगली बड़ी जा रही है तो ऐसा व्यक्ति धर्म पर यह होता है धर्म पर चलने वाला व्यक्ति होता है अपनी जि हाथ का कार देखें तो हाथ का कार आपको काफी दा रेक्टेंगल दिखेगा तो ऐसे व्यक्ति महनती होते हैं और जीवन में जब तक महनत करते हैं जब सफलता नहीं मिलती और सफलता के बाद ही भी अपनी महत को नहीं रोकते एवं महनत करते रहते हैं दोस्तों ऐसे व्यक विक्ति काफी समझदार पहुता है और जीवन में जो भी आगे बढ़ने के मौके होते हैं उन्हें थाम लेते हैं और जीवन में आगे बढ़ जाते हैं अगर हम बात करें के इनकी लेखा के बारे में तो यह इनकी इनकी रिखा है और ये शनी पर्वत्त की रुख रही है लेकिन देखें इसका जो जुका है गुफू गुरु परवबस की तरफ जा रहा है तो इन्हें समलित गुर्ण मिलेंगे यह शो करता है कि आदरशवादी जीवन जाने वाले विक्ति होंगे जैसा कि मैंने उबर बताया इसके साथ दोस्तों ऐसे विक्ति मनी मैंडेट होता है यानि यह जब भी खाली बैठते होंगे तो इनके दिमाग में चलता होगा कि और प कि अगर मााइंड लेन की तरफ देखेंगे तो मैंड लेन काफी बढ़िया है और यह मंगल की तरफ जा रहे है तो माइंड लेन शोब करते है काफी intelligent किसमके व्यक्ति होंगे हर सबसे जो इनके हाथ की जो मिस्टरी जो रेखा है वो है इनकी एक तो इनकी धन रेखा और इनकी जीवन रेखा अब इन दौन रेखा उपर ही हम बात करते हैं तो देखिए दोस्तों हाथ में तीन या चार धन रेखा होती है जीवन रेखा, मस्तिश्क रेखा, हिर्द रेखा और चौती आपकी भाग्य रेखा और देखे दोस्तों ये चारो रेखा हैं मैं आपको वीडियो में पता रहा हूँ जितनी पतली हो उतना अच्छा है और जितनी कम रेखा हो हाथ में उतना अच्छा माना जाता है जैसे कि अ इनका शुरुवाती जीवन है ये इनका 40 के बात का जीवन है तो उससे पहले संगर्श रहेगा कोई कि देख सकते हैं कि इतनी मोटी जीवन रेखाओगी इतने जा संगर्श होगा जीवन में और दोस्तों बुरे से बुरे केस में अगर उस पर रहू रेखा जाए तो काफेद कोई तरह मिट जाएंगी दोस्तों तो आप देख सकते हैं मोटी जीवन देखा है तो संगश तो देगी है इसके साथ लेकिन इनके हाथ में एक आफशूट भी है लेकिन रहू रेखा जो आ रही है तो ये इसको इसके भी नेगेटरी परणाम दे सकती है तो अगर ये रहू र कप शूट आता है तो वक्तिकों कोई खुश्ख्रवरी मिलती है इसके साथ प्रॉपर्टी खरीदने की योग भी होते हैं कोई रोकाओ काम बन जाता है या फिर कोई मन की इक्षा पूरी हो जाती है यह चारोकाओं में से एक काम जरूर होता है हाथ में बिजन्स और हेल्स राएन काफी जा रही है तो ये शूग करता आग rapt ये विजन्स करेंगे तो फायदा मिलेगा लेकिन बिजन्स में संगर शूगा को की राहू रेखा जादा हैं और ये इından रहा काट रही हैं खालत हतरों और मैंड दूस्टो यह तिन चीजा होती ही हैं है तरह सो ये इन चाहिए रहे हैं ये ट्रैंगल बना रहा है लेकिन आगर आप देखेंगे कि ए tes ट्रैंगल के बीच में ही ये रहु रहूरेखा भी इस ट्रैंगल को काट रही हैं दोस्तों इनके हाथ का ये एवन इनके जीवन का सबसे वाड़ा दुश्मन है राहू मैं रहूरेखाऊं के उपए दूंगा उन्हें करेंगे तो रिलीफ मिलेगा 100% मिलेगा यह देखें दोस्तों लगबग तो दोस्तों चोटे मोटे कटने ज्यादा बहुत बड़े कटें यह इनको भाई नुकसान दे कर जाएंगे तो दोस्तों सबसे पहले राहूरेखाऊं के उपाय करें फिर मैं शनी परवत के उपाय दूंगा अगर उपाय को रेगूर करेंगे तो काफी दर रिलीफ देखने को मिल जाएगा दोस्तों बाकि इनका इसे कुछ दिक्कत नहीं है बस रहूरेखाऊं को पाय करें इनको शांती मिल जाएगी अपने संकर्ष से और कन्फिशन से भी इनको सुटकरा मिल जाएगा तो मैंने इनके पाम का पूरेंसिस कर दी है मैं आशा करता हूं कि इनको सवालो को मिल गए होंगे अगर आपको मारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें नोटिफिक्शन का बेले गन जूट दबादें जिससे हमारे आने वाली सारी वीडियोस के अपडेट सबसे पहले आपको मिलें तो चली दोस्तों मिलते हैं अगली वी